नमस्कार दोस्तों, आज हम Human Diseases से रिलेटेड mock test solve करेंगे। आंसर देखने से पहले वीडियो पॉज करके खुद का आंसर दें, उसके बाद अपना आंसर मिलाएं, जिससे पता चलेगा कि आप exam के लिए कितने अच्छे से तैयार हैं। मैं अपने वीडियो में सिर्फ exam में पूछे हुए प्रश्न या पूछे जाने की संभावना हो, सिर्फ ऐसे ही क्वेश्चन इंक्लूड करता हूँ। चलिए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न क्या है? फाइलेरिया रोग किस सूक्ष्म जीव से होता है? प्रोटोजोआ की वजह से होता है फाइलेरिया रोग। विडाल टेस्ट का उपयोग किस रोग की जांच के लिए किया जाता है? विडाल टेस्ट का उपयोग टाइफाइड के लिए किया जाता है। टाइफाइड की जांच के लिए विडाल टेस्ट का प्रयोग करते हैं। ग्वाइटर घेंघा रोग निम्नलिखित में से किस की कमी की वजह से होता है? आयोडीन की कमी की वजह से घेंघा रोग होता है। ये किस लिए होता है, किसकी वजह से होता है? ये थायराइड ग्लैंड होता है हमारा, उसमें सूजन हो जाता है, उसकी वजह से ग्वाइटर होता है। और एनीमिया रोग किसकी कमी से होता है? आयरन की कमी से एनीमिया रोग होता है। किसकी अधिकता की वजह से हृदयघात होता है, यानी हार्ट अटैक किसकी अधिकता की वजह से होता है? कोलेस्ट्रॉल की अधिकता की वजह से हार्ट अटैक होता है। शरीर का कौन सा अंग टाइफाइड से प्रभावित होता है? आंत, इंटेस्टाइन जो होता है वो सब प्रभावित होता है टाइफाइड से। और टाइफाइड कौन सी बीमारी, कौन से ये बैक्टीरिया की वजह से होता है? ये होता है साल्मोनेला टाइफी जीवाणु की वजह, बैक्टीरिया की वजह से होता है साल्मोनेला टाइफाइड। क्षय रोग यानी तपेदिक ट्यूबरक्लोसिस मानव शरीर के किस भाग को प्रभावित करता है? लंग को प्रभावित करता है। बीसीजी का टीका किस रोग के लिए लगाया जाता है? ट्यूबरक्लोसिस, टीबी, टीबी के लिए लगाया जाता है। और इसका बीसीजी का फुल फॉर्म क्या होता है? Bacillus Calmette Guerin. Bacillus Calmette Guerin होता है बीसीजी का फुल फॉर्म, और ये टीका ट्यूबरक्लोसिस के लिए लगाया जाता है। एपिडर्मिक रोग किससे संबंधित है? त्वचा से संबंधित है एपिडर्मिक रोग। हीमोफीलिया से क्या होता है? हीमोफीलिया से क्या होता है? रक्त का थक्का नहीं जमता है। रक्त का थक्का जो होता है हीमोफीलिया से नहीं जमता। आपका छोटा सा मोटा कट भी लग जाएगा तो खून बहता रहेगा, ये हीमोफीलिया में होता है। और दांत की बीमारी किस तत्व की कमी से हो वजह से होता है? किस कमी, किस, किस तत्व की कमी की वजह से होता है दांत की बीमारी? फ्लोरीन, फ्लोरीन की कमी की वजह से होता है। पायरिया रोग मानव शरीर के किस भाग से संबंधित है? दांत और मसूड़े। पायरिया में क्या होता है कि आपके मुंह से बहुत गंदा बदबू आता है, आपके दांत पीले और मसूड़े, मसूड़े भी गंदे रहते हैं।
कैंसर अस्थि मज्जा बोन मैरो के कौन से भाग को प्रभावित करता है? ल्यूकेमिया। ल्यूकेमिया ल्यूकेमिया किसकी वजह से होता है? डब्ल्यू सी डब्ल्यू बी सी की मात्रा में बढ़ोतरी की वजह से ल्यूकेमिया होता है। एम एम आर का टीका किसके लिए दिया जाता है? एम एम आर का टीका मिजल्स, मम्स और रूबेला के लिए दिया जाता है। किस किस अंग के दोषपूर्ण कार्य करने से मधुमेह रोग होता है, हो जाता है? पेनक्रियाज। पेनक्रियाज के दोषपूर्ण कार्य करने की वजह से मधुमेह रोग होता है। पेनक्रियाज में क्या होता है कि मधुमेह रोग जो इंसुलिन होता है, इंसुलिन अगर सफिशिएंट अमाउंट में रिलीज ना हो हमारे बॉडी से, जिसकी वजह से डायबिटीज होता है, मधुमेह रोग हो जाता है। सार्स सार्स का फुल फॉर्म क्या होता है? सेवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम होगा। Severe acute respiratory syndrome full form होता है सार्स का। प्लाज्मोडियम का संक्रमण कौन सा रोग उत्पन्न करता है? मलेरिया। एस्टिग्मेटिज्म बीमारी शरीर के किस अंग से संबंधित है? आंखों से। इसमें क्या होता है कि आपकी जो आंखों की कॉर्निया यानी लेंस होती है उसकी वक्रता में परिवर्तन आ जाता है। एथलीट फुट रोग किससे सम, किससे होता है? फंगस से होता है। और किस फंगस की वजह से होता है? ट्राइकोफाइटन फंगस की वजह से होता है एथलीट फुट रोग। रिकेट्स बीमारी किससे संबंधित है? हड्डियों से संबंधित है। विटामिन डी की कमी की वजह से होता है रिकेट्स। और विटामिन डी का साइंटिफिक नेम क्या है? कैल्सीफेरॉल। कैल्सीफेरॉल है। और स्पॉन्डिलाइटिस बीमारी किससे संबंधित है? स्पाइनल कॉर्ड से संबंधित है स्पॉन्डि स्पॉन्डिलाइटिस। इसमें क्या होता है कि आदमी एक जगह ज़्यादा देर तक बैठ नहीं पाता है। विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? जनन क्षमता में कमी होता है, इसकी वजह से विटामिन ई की कमी से। और विटामिन ई का साइंटिफिक नेम क्या है? टोकोफेरॉल। टोकोफेरॉल है साइंटिफिक नेम। विटामिन ए की कमी से क्या होता है? विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है। और विटामिन ई का साइंटिफिक नेम क्या है? रेटिनॉल।
मानव नेत्र की दूरदृष्टि दोष को क्या कहा जाता है? हाइपोमेट्रोपिया। हाइड्रोमेट्रोपिया कहा जाता है। दीर्घदृष्टि दोष में क्या होता है कि आपको दूर की चीज़ें दिखेंगी और पास की चीज़ें नहीं दिखती हैं। और हाइपोमेट्रोपिया में कन्वेक्स लेंस लगता है, कन्वेक्स लेंस का यूज होता है हाइपोमेट्रोपिया में। मायोपिया से क्या समझते हैं? मायोपिया में क्या होता है कि निकट दृष्टि दोष होता है। मायोपिया में पास की चीज़ें दिखेंगी और दूर की चीज़ें क्लियर नहीं दिखती हैं। और इसमें कौन सा लेंस प्रयोग होता है? कनकेव लेंस यूज होता है। और ये हमारा आखिरी क्वेश्चन था। और थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर आपको इसकी इसका पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे Telegram Channel पर ज्वाइन कर सकते हैं और मेरे टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और धन्यवाद आपको सुन मेरे लेक्चर सुनने के लिए। आपका दिन शुभ हो।